अब तक जितने भी Android 10 के अपडेट आये हैं किसी भी डिवाइस का क्यूं न हो लेकिन यह जो Ion OSN यह अब तक का सबसे बेस्ट रोम बन जाता है हर एक डिवाइस के लिए इसके पहले मैंने इसका रिवीव फाइप प्रो डिवाइस के लिए किया था और काफी कमाल के इंट्रेस्टिंग फीचर समय देखने को मेले थे अगर आपके कोई भी दोस्ते है फाइप प्रो का युजर से बता है Ion का यूज करने का क्यूंकि रिवीव मेंने प्रवाइट किया और काफी कमाल का रोम लिगल के आया है और यहां पर अब अपडेट आया है रेडमी के नोट फो डिवाइस के लिए तो वीडियो को फुल एंट एक वाच करते रहें क्यूंकि आपर अमेजिंग और काफी इंट्रेस्टिंग आपको किस्ट्रमाइजेशन देखने को मिलने वाला है और सास्यात कैसा प्रफोर्वेंस रहता है उसकी वी डीटेल आपको मिलने वाली है तो हो सकता है कि यह आपक काफी कमाज का यह लगा है तो चलिए वीडियो को सुली करें तो सबसे पहले हम स्यूच करेंगे इसके अबाउट के पेच पे जहां पर देखें इसका वर्जन और बाकी अदर चीजे तो आज आते हैं यहां पर लिखाव मिलता है और फाइफ और लिटेस्ट सेक्यूर्टी जीया गया है और साथ आपको यहां पर गूवल फ्ले सि स्टम अपडेट 10 का मिलता थे पियोर चोडम स्यूर्टे मिलता है आयक आप इनिवल करते हो यहां पर दो इंट्रेस्टिंग चीजे नजर आती है आपको इस सेटिंग्स वे टैप करना है यहां पर हाइड पिल्स नेप बार्ट चो कि यहां पर दिखाई दे रहा है Android 10 का इसे आप हाइड कर सकते हो साथ से जब हाइड करते हो एक एर्रो दिखाई द आएक ही बात करते हैं तो आगे आपको देखने को मिल जाता है वही साथ चीजे क्योंकि यहां पर आपको जी एफ इस रोंग के अंदर इंक्लूड मिलता है जैसा कि पिक्सल एक्स्प्रेंस है तो आपको अलग से फ्लैस करने की जुरूत नहीं है बस एक छोटी सी कमी रेट नहीं हुआ है और जब जीज दिक्स होगा सबसे पहले वीडियो में आपको प्रॉइट करूँगा ओके सांट के और अगर हम बढ़ते हैं तो यहां पर वही साइच चीजे मिलती है यहां पर नहीं दिया गया है डिस्प्ले के अगर बात करें तो डिस्प्ले में आपको ला जाता है लेकिन यहां पर पिक्सल के सेशन भी दिये गए हैं जहांसे आप अच्छे अच्छे वाल्पेपर जो डाउनोड कर पाओगे तो यहां पर काफी इंट्रेसिंग और नए वाल्पेपर सेशन आपको देखने को मिल जाते हैं इस रोम के अंदर जो कि मुझे काफी ज आपको बटन मिल जाता है तो काफी अच्छा सा ओप्सान है जो किस्टमाइज किया गया है एंबेंट से रिलेटेड मोहीं पेगर हम बैट्री के बात करें तबहाई अभी करेंट्ले में यूज करना हो बीच में चार्ज भी किया गया था लेखिन एस्टिंट बाई मुझे 4 प्रपर्शन की बैट्री देखने को मिली है 4G के नेटरॉक पे एक और मोर इंट्रेस्टिंग चीज नजाती है वह इसके वोल्टी का आइकन जिया तो वोल्टी का आइकन इस वार बिकुली नया यूज किया गया है इस आयूस की वर्जन के साब से जो कि मुझे काफी कमाल क लगा और कुछ और नए आइकन स्पैक आपको नहीं को मिल जाते हैं वोल्टी के अब आते इसके इसके इस्ट्रा कस्टमाइशन पे यहां पर बहुसा है चीज नई देखने को मिलती है तो पहले बात करते इसके वर्जन की जो कि आपको मिलता है 2.4.a यहां यह जो की आइकन का सेव यान डिजाइन चेंज कर पाऊगे एडर का इमेज, कलर सेट करना बागी कलर्स वगएरा फॉन, टाइम इन देट सजिशन वगएरा ता आपको मिलता ही मिलता है यहां पर आपको क्लोग की सेटिंग्स आपको मिल जाती है नेट्वर्ग ट्राफिक यहां पर इनेबल और डिशल कर सकते हो जो कि में फिलाल अभी डिशल कर रखाऊ, बैटी प्रसेंटेज इनसाइड रखना है आउट साइड हो आप सेट कर सकते हो, यहां पे किस तरीका का इसना ले आउट होगा वो भी आपे यहां पर जिनेजो कर सकते हो, जब भी आप चेंज कर जो कि अब तक के बहुत ज्यादा वॉल्टी के आइकन प्रोइड करने वाला एक आवन बन जाता है क्योंकि यह option में बहुत सारे देखे हैं लेकिन सब में बहुत कम आइकन पैक नजरा है जब कि यहां पर बहुत ज्यादा आपको अंजिन को मिल जाता है अब देख सकते हो हर करने जो अलग अलग ले आउट आपको प्रोइड करता है तो जो भी आपको आइकन अच्छा लगता है वोल्टी का वह आप यहां पे जो इजली है जो यूज कर सकते हो और बस टैप करना है और यह चेंज हो जाता है बट जो बाइड डिफोल्ट इस पर दिया गया है निव आ इहां पर हो सकते हो जो पर सकते हो यह बटन की कस्टोमाइजेशन पेड़ तो बटन की किस्टमाइजेशन आपको मिलता है यहां पर जैसा भी रिनियम करना चाहते है वो आपे जो set कर सकते हो, आए कर रहाता है बटन की customization पे, तो button की customization आपको मिलता है, यहाँ पर double tap का भी option मिलता है, पावर विन्यों पे आप जो भी option इनेवल करना चाहते हो, वो option आप यहाँ पर इनेवल कर सकते हो, तो काफी अच्छा सा option इनेवल का features मिलता है, नेप बार में आपको यहाँ बटन की option जहाँ पर triple triple वाला benefit यहाँ पर यूज कर पाऊगे, जो कि काफी interesting चीज़े हैं, उसके बाद नीचे की रहाते हैं, तो वही हर एक बटन की रूपर triple triple वाला features इनेवल कर सकते हो, बैक की रहाते हैं, तो आपको मिलता है यहाँ पर lock screen जहाँ पर clock के व force biometric unlock भी आपको मिलता है, यानि आप अपने device को restart करते हो, तो आपको reboot करके दुआरा password इन करने की जरूत नहीं है, डाय का fingerpin का use करते हुए unlock कर सकते हो, notification में kill का option देहनी को मिलता है, hands up, noise और vibe, connecting, disconnecting का option, charging का animation, age lighting में extra customization भी यहाँ पर provide किये गए हैं, जबकि इसके पहले वाल notification आपको यहाँ पर मिल जाता है, age lighting को लेकर, flash, blinking, calling के time, charging का और notification का LED कलर, वो भी आप यहाँ पर change कर सकते हो, system के अंदर आपको मिलता है, gaming का mode जो कि पहले नहीं था, बागे force, expanded वगरा आपको देहनी को मिलता है, एक और काफी interesting चीज़ आपको मिल जाती है, वो है screen shoot type, जैस पर type करके click कर सकते हो, अपना screen shoot, आप अगर चाहतो longer screen shoot click करना, तो यह तीसरे वाले option को select कर सकते हो, उसके वाद जब भी screen shoot click करोगे, तो आपको यहाँ पर long screen shoot click करने का features मिल जाता है, जैसा कि हमें oxygen OS के room में देखने को मिलता था, तो आप long screen है, जो click कर पागे, बस आपको आ प्रिटिंग features लगा और जितने में features आए हैं, सारे इसी build में जो add किया गया है, तो यह मुझे काफी जड़ा बेटर लगा, बाकि other ROMs के compare, और वहीं पर बात करें, इसके untute की twice, जो by default के nail use किया गया है, उसके आपको performance काफी बेटर देखने को मिलती है, आप देख सकते हैं, यहाँ पर काफी high score गया है, जो कि 91095 का है, और यहाँ पर aim in, आपको abnormal फासा देखने को मिल जाता है, और यहाँ पर version यूज कर रहा हूँ, 7.2.2, तो आपको popsy से regarding, performance से regarding, को भी issue जो नहीं आने वाले है, एप्स का response भी काफी कमाल का देखने को मिलता है, कोई भी आप एप पर टैप करो काफी quickly वो open हो जाता है, वहीं पर net safety की बात करें, तो net safety भी आपको यहाँ पर fully workable मिलता है, यानि pass मिलता है, तब banking app बगएर भी यूज कर पाऊगे, यहाँ पर आपको जियो का जो fluctuation है, वो भी काफी हो तक fixed है, ताको जियो से regarding, voltage regarding, कोई भी issues देखने को नही मिलती है, अब दो बग यहाँ पर रह गए हैं, जो कि मिट्रो डिवाइस में अक्सर देखने को मिलता है, हर एक रोम के अंदर, पहला जियो का वीडियो का और दूसरा आपको यह गोडिक्स अवे तक fix नहीं हुआ है, बस यह दो बग लेकर, बागे जितने भी कस्टमाईश करने का कोई भी benefit नहीं बनता है, क्योंकि वाइक काफी कमाल का change आया है, और काफी interesting आपको features भी देखने को मिल जाते हैं, वीडियो पसंद आई हो, वाइक लाइक कर दो, काफी मेहनत लगती है, बस आपसे लाइक का डिमांड रहता है, और नए हो तो चैनल को subscribe, और अपने तो success share, ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में, इसी तरह की Amazing Rome की review के साथ, तब तक लिए, बाबाए